हेलो एवरीवन, मैं हूं आस्था, welcome करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. BPSSC की तरफ से notification रिलीज हो गया है, न्यू रिक्रूटमेंट notification. सीधी भर्ती है, पोस्ट रहेगी sub inspector की। एसआई पोस्ट के लिए notification रिलीज हो गया है। ऑल इंडिया से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। टोटल पोस्ट है एक हजार दो सौ पिचहत्तर, बारह सौ पिचहत्तर टोटल वैकेंसीज हैं sub inspector पोस्ट के लिए। काफी कैंडिडेट इस notification का वेट कर रहे थे, आज ही इसका नोटिस रिलीज हुआ है। BPSSC की वेबसाइट पर आप इसका notification चेकआउट कर सकते हैं। सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम इस video में क्लियर करने वाले हैं, कवर करने वाले हैं। Age criteria, qualification, selection process, application fees and जो भी अदर पॉइंट्स रहेंगे, रिक्वायरमेंट्स रहेगी, सारे पॉइंट्स मैं आपके इस video में क्लियर करूंगी। सो, अगर आप भी इसमें इंटरेस्टेड हैं, मेल फीमेल सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं sub inspector पोस्ट के लिए। और अगर आप चाहते हैं कि इसमें आप अप्लाई करना चाहते हैं, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, video कंटिन्यू रखिएगा, लास्ट तक देखिएगा। video आपको अच्छा लगे लाइक एंड शेयर कीजिएगा। सो, चलिए अभी मैं आपको इसके notification पर लेकर चलती हूँ। सारे पॉइंट्स हम इंपॉर्टेंट डेट्स कौन कौन सी हैं, एप्लीकेशंस कब से स्टार्ट हो रहे हैं, क्योंकि आज इसका notification रिलीज हो गया है, अभी एप्लीकेशन स्टार्ट नहीं हुए, एप्लीकेशन किस डेट से स्टार्ट हैं, चलिए हम इसका ये सारे पॉइंट्स क्लियर करते हैं। सो, यहाँ पर अभी आप इसका notification देख रहे हैं, ये B P S S C dot B I S dot N I C dot in पर जाकर के आप इसका notification चेकआउट कर सकेंगे। बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग की तरफ से ये notification है। एंड इसमें आप देखेंगे बिहार सरकार गृह विभाग आरक्षी शाखा में पुलिस अवर निरीक्षक के रिक्त पदों पर प्रतियोगिता परीक्षा के आधार पर सीधी नियुक्ति हेतु विज्ञापन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। एंड इसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो आप अभी देख ही रहे हैं स्क्रीन पर, पाँच नवंबर दो हज़ार तेईस इसकी अप्लाई करने की लास्ट डेट रहेगी। ओके, एंड पुलिस जो पोस्ट है वो आप देख रहे हैं, police sub inspector की पोस्ट है, लेवल सिक्स से इसमें सैलरी है बारह सौ पिचहत्तर, एक हजार दो सौ पिचहत्तर टोटल वैकेंसीज हैं यहाँ पर। ठीक है, सो आप इसके बारे में देखेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे शैक्षणिक योग्यता एंड जो भी एलिजिबिलिटी कंडीशंस। तो यहाँ पर इंडियन सिटीजन्स एलिजिबल हैं, male female third gender apply कर सकते हैं। ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है। एंड अभ्यर्थियों की शैक्षणिक योग्यता जो है, आपकी जो क्वालिफिकेशन रिक्वायरमेंट है उसकी कट ऑफ डेट है एक अगस्त दो हज़ार तेईस। एक अगस्त दो हज़ार तेईस तक आपकी जो क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है वो आपकी कंप्लीट होना चाहिए। और यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन रिक्वायरमेंट है वो है ग्रेजुएशन। आपने स्टेट गवर्नमेंट यानी बिहार राज्य से की हो या मान्यता प्राप्त किसी विश्वविद्यालय से आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है, आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे, अप्लाई कर सकेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर बात करेंगे हम, एक मिनट, यहाँ पर है एज कट ऑफ डेट हमने देख ली है और इसके साथ ही अभ्यर्थी की उम्र जो एज है वो भी आपकी 1 अगस्त 2023 के बेस से काउंट की जाएगी, यानी cut off date first of August 2023 ही रहेगी, क्वालिफिकेशन की भी और एज क्राइटेरिया की भी। अब इसमें जो अनारक्षित सामान्य कोटि के मेल कैंडिडेट हैं उनके लिए एज आप देख रहे हैं अभी स्क्रीन पर 20 वर्ष, यानी आ, कम से कम 20 होना चाहिए और मैक्सिमम 37 है, 20 से 37 साल ये मेल अनरिजर्व्ड मेल कैंडिडेट के लिए है एंड अनरिजर्व्ड फीमेल कैंडिडेट के लिए 20 से 40 साल एज लिमिट रखी गई है। नेक्स्ट यहाँ पर बात करेंगे हम <clears throat> जो पिछड़ा वर्ग हैं एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के मेल फीमेल जो कैंडिडेट हैं उनके लिए यहाँ पर एज आ, उनके लिए यहाँ पर एज है 20 से 40 साल, ठीक है। अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के male female and third gender जो कैंडिडेट हैं उनके लिए 20 से 42 साल, 20 टू 42 ईयर। एंड बिहार के वैसे सरकारी सेवकों यानी एक्स सर्विसमैन के लिए यहाँ पर रिलैक्सेशन रहेगा। एंड यहाँ पर जो भी डेट वगैरह रहेगी मैट्रिक यानी टेंथ की आपकी जो मार्कशीट रहेगी उसके अकॉर्डिंग रहेगी। शारीरिक दक्षता, क्योंकि यहाँ सब इंस्पेक्टर की पोस्ट है तो इसमें आपकी हाइट रिक्वायर्ड रहेगी अनारक्षित कैंडिडेट के लिए और पिछड़ा वर्ग मेल कैंडिडेट के लिए 165 सेंटीमीटर, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के मेल कैंडिडेट के लिए 160 सेंटीमीटर, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के मेल कैंडिडेट के लिए 150 सेंटीमीटर सॉरी 160 सेंटीमीटर यहाँ पर हाइट रहेगी। इसके बाद बात करेंगे आ, सीना यहाँ पर फुलाकर 86 होना चाहिए, ठीक है। एंड अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए जो सीना है बिना फुलाए 79 और फुलाकर 84 होना चाहिए। महिलाओं के लिए अगर हम देखें यहाँ पर तो इसमें फीमेल कैंडिडेट के लिए वेट यहाँ पर चेक किया जाएगा, 48 किलोग्राम आपका वेट यहाँ पर होना चाहिए। ओके, सो ये यहाँ पर दिया गया है। इसके अलावा आ, हम इसमें महिलाओं के लिए जो हाइट है, हाइट मैं यहाँ पर आपको नहीं बता पाई हूँ, जो फीमेल कैंडिडेट हैं उनके लिए जो हाइट रहेगी वो 155 सेंटीमीटर हाइट रिक्वायर्ड रखी गई है। ओके, सो ये यहाँ पर हाइट और फीमेल के लिए वेट चेक किया जाएगा, कम से कम 48 केजी आपका वेट होना चाहिए, फिर आपकी हाइट के अकॉर्डिंगली भी वेट रहता है। नियुक्ति की प्रक्रिया, तो इसमें आपका रिटर्न एग्जामिनेशन होगा, रिटर्न एग्जामिनेशन होगा, आवेदन पत्रों जो हो रहेगा आपका इसमें ये लिखित परीक्षा दो चरणों में होगी, प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा, ठीक है। एमसीक्यूज टाइप्स रहेगी, प्री और मेंस एग्जाम होंगे और ये एमसीक्यूज टाइप्स रहेंगी। जो प्रारंभिक होगी वो 200 अंकों की रहेगी, एक पत्र होगा 200 अंकों का, यानी 200 मार्क्स का रहेगा, 100 क्वेश्चन रहेंगे जो प्री एग्जामिनेशन, और 2 घंटे की टाइमिंग रहेगी। इसमें सामान्य ज्ञान एवं समसामयिक मुद्दों से रिलेटेड क्वेश्चन किए जाएंगे। इसमें 30% से कम अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा के लिए असफल, यानी इस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करने के लिए कम से कम 30% लाना जरूरी है, तभी आप मेंस एग्जाम के लिए क्वालिफाई होंगे। एंड जितनी वैकेंसीज हैं उसके 20 गुना कैंडिडेट मेंस एग्जाम में कॉल किए जाएंगे, बुलाए जाएंगे। सेकंड जो आपका चरण होगा वो होगा मेंस एग्जाम का, और मेंस एग्जाम में भी आपके दो पत्र होंगे। पहला आपका 200 मार्क्स का होगा, सेकंड आपका 100 मार्क्स का होगा। ठीक है, इसमें भी क्वालिफाई करने के लिए 30% जरूरी रहेगा। एंड इसमें आप देखेंगे द्वितीय प्रश्न पत्र जो आपका पहला जो रहेगा वो सामान्य हिंदी पत्र का प्राप्त अंक मेधा निर्धारण में नहीं जोड़ा जाएगा। एंड द्वितीय पत्र सामान्य अध्ययन, सामान्य ज्ञान, नागरिक शास्त्र, भारतीय इतिहास, भारतीय भूगोल, गणित और मानसिक योग्यता जांच से संबंधित आपका ये सेकंड प्रश्न पत्र रहेगा जो 200, अ, मार्क का रहेगा। 100 क्वेश्चन, 200 मार्क्स, 2 आवर्स की टाइमिंग। ओके, सो ये यहाँ पर तृतीय चरण अगर देखें तो यहाँ आपकी दक्षता परीक्षा, शारीरिक योग्यता और दक्षता परीक्षा होगी, जिसमें आपकी, अ, रनिंग यहाँ पर रहेगी। एक तो हाइट वगैरह चेक की जाएगी फिजिकल, एंड रनिंग आपकी रहेगी। सभी can, male candidate किसी भी कैटेगरी के हों, 1.6 किलोमीटर की दौड़ रहेगी, यानी 1 मील की रहेगी। 6 मिनट 30 सेकंड का टाइमिंग इसमें आपको दिया जाएगा। ओके, इसके बाद सभी जो फीमेल कैंडिडेट होंगी उनके लिए 1 किलोमीटर की दौड़ रहेगी और इसमें 6 मिनट का समय आपको इसमें दिया जाएगा। ऊंची कूद होगी, 4 फीट तक रहेगा इसमें सभी, अ, मेल कैंडिडेट के लिए, एंड यहाँ पर फीमेल के लिए 3 फीट का रहेगा। ठीक है, ऊंची कूद, लंबी कूद, ये सारे आपके यहाँ पर रहेंगे। इसके बाद, अ, देखेंगे तो 16 फीट से कम फेंकने वाले यानी गोला फेंक का रहेगा, जिसमें आपका महिलाओं के लिए 12 पाउंड का गोला रहेगा, अ, 10 फीट तक का फेंकना होगा आपको, दस, अ, 10 फीट। ओके, एंड मेल के लिए 16 पाउंड का गोला न्यूनतम 16 फीट फेंकना होगा। सो ये यहाँ पर आपका फिजिकल वगैरह रहेगा, दक्षता परीक्षा वगैरह रहेगी। अब हम यहाँ बात करते हैं, अ, यहाँ पर दिया गया है विवरण यानी, अ, टोटल वैकेंसीज। तो टोटल वैकेंसीज हमने देख ली है, कैटेगरीज वाइज आप इस चार्ट में देख सकते हैं। इसके बाद आरक्षण की बात करेंगे तो बिहार पदों एवं सेवाओं की रिक्तियों में आरक्षण अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए रहता है। जो, अ, फीमेल के लिए यहाँ पर बिहार पदों एवं सेवाओं की रिक्तियों में आरक्षण, अ, S C, S T, O B C जो रिजर्वेशन रहता है सेम वही यहाँ पर रहेगा। बिहार राज्य के स्वतंत्रता सेनानियों के लिए भी यहाँ पर रहेगा। ठीक है, तो ये यहाँ पर आप देख लीजिएगा आरक्षण का लाभ। और हाँ, ये जो आरक्षण है ये सिर्फ, अ, बिहार राज्य के जो कैंडिडेट होंगे सिर्फ उन्हीं को यहाँ पर आरक्षण मिलेगा। बिहार राज्य के जो बाहर के कैंडिडेट होंगे उनको यहाँ पर, अ, आरक्षण नहीं दिया जाएगा। आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं।
एक मिनट, ये देखिए, आरक्षण का लाभ केवल बिहार राज्य के मूलनिवासियों को ही अनुमान्य होगा। अन्य राज्य के आरक्षण कोटि के अभ्यर्थियों की गणना अनारक्षित कोटि में की जाएगी। जो S C S T O B C candidate होंगे वो आ, किसी अदर स्टेट से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपको यहाँ पर जनरल कैटेगरी में अप्लाई करना होगा। जनरल कैंडिडेट आपको यहाँ पर मानना माना जाएगा। तो जो फीस वगैरह रहेगी वो सारी आपकी जनरल कैंडिडेट के लिए ही जो रहता है सेम वही रहेगी। ठीक है, ऑनलाइन एप्लीकेशन जो रहेंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं पाँच अक्टूबर से यहाँ अप्लाई एप्लीकेशन स्टार्ट होंगे, दिनांक पाँच अक्टूबर। ठीक है, पाँच अक्टूबर से ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाएगी और लास्ट डेट हमने देख ली नवंबर में है। ओके, सो ये यहाँ पर है। अदर स्टेट के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन रिजर्व कैटेगरीज के कैंडिडेट को रिलैक्सेशन वगैरह नहीं मिलेगा। जनरल कैंडिडेट आप माने जाएंगे, जनरल कैटेगरी में आप अप्लाई करेंगे। अगर आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है किसी भी सब्जेक्ट से तो आप इसमें जरूर अप्लाई कीजिए। एंड uh, यहाँ पर देखिए लास्ट डेट अगेन आप देखिए लास्ट में आप देख रहे हैं पाँच नवंबर इसकी लास्ट डेट रहेगी। पाँच अक्टूबर से लेकर के पाँच नवंबर तक आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। ओके, सो ये सारी इंफॉर्मेशन। एंड यहाँ पर हम uh, देखेंगे एप्लीकेशन फीस। तो जो सात सौ रुपये अनरिजर्व्ड मेल और फीमेल कैंडिडेट के लिए रहेगी और बिहार राज्य के बाहर के जो भी कैंडिडेट हैं उनके लिए भी रहेगी। साथ में जो बिहार स्टेट के रिजर्व कैटेगरीज के कैंडिडेट हैं और फीमेल कैंडिडेट हैं बिहार राज्य की, उनके लिए चार सौ रुपये एप्लीकेशन फीस रहेगी। ओके, सो ये सब आप ऑनलाइन ही करना होगा। एप्लीकेशन पाँच अक्टूबर से स्टार्ट हो जाएंगे, तो BPSSC की वेबसाइट से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सारी इन्फॉर्मेशन आपको मैंने इस पॉइंट इस नोटिफिकेशन में जितने भी पॉइंट्स थे सारे क्लियर किए। फिर भी आपके मन में कोई क्वेश्चन है, क्वेरी है, आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। एंड I hope आपको ये video अच्छा लगा हो, लाइक एंड शेयर कीजिएगा। और इसी तरह के वीडियोस के लिए गवर्नमेंट जॉब वैकेंसीज स्टेट और सेंट्रल लेवल जो बड़ी भर्तियां आती हैं, अगर आप वेट कर रहे हैं ऐसी ही किसी वैकेंसी का, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। जैसे ही notification रिलीज होगा मैं video अपलोड करूंगी और बेल आइकन के ऑल ऑप्शन को प्रेस करने से आपको मेरे वीडियोस के notification टाइम से मिल सकेंगे। Thanks for watching.